तो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज मैं आपको रेल से संबंधित प्रश्नों की एक शानदार ट्रिक बताऊंगा दोस्तों। अब दोस्तों, केवल एक ट्रिक से आप रेलवे के जितने भी रेल के प्रश्न आते हैं सारे प्रश्नों को हल कर सकते हैं। वो दोस्तों, और वो ट्रैक है, यदि चाल दी है आपको किलोमीटर प्रति घंटा में, उसको मीटर पर सेकंड में करना है आपको, तो उसमें हम जैसे x दिया है, x kilometre प्रति आवर, उसको अब करना है मीटर पर सेकंड में, तो x में हम पाँच बटे अठारह का गुणा कर देंगे। और यहाँ पर अगर मीटर प्रति सेकंड दी है चाल और उसको किलोमीटर प्रति घंटे में करना है, तो उसके लिए हम इसको पलट देंगे, x में हम फिर अठारह बटे पाँच का गुणा कर देंगे। दोस्तों सिंपल सी बात है, यदि बड़े से चाल को छोटे में करना है तो छोटे का गुणा कर दीजिए ऊपर, और छोटे से बड़े में करना है तो बड़े का गुणा कर दीजिए। और दोस्तों एक चाल का साधारण सा सूत्र होता है, चाल बराबर दूरी बटे समय। ये दोस्तों इन दोनों सूत्रों को लेकर आप रेल से संबंधित सारे प्रश्नों को हल कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए अब पहला प्रश्न हम करके देखते हैं। एक प्रश्न, 90 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रही 75 मीटर लंबी रेलगाड़ी एक बिजली के खंभे को कितनी देर में पार कर लेगी? तो दोस्तों बहुत साधारण सा प्रश्न है। अब इसकी चाल दी है हमको यहाँ पर 90 किलोमीटर प्रति घंटा, तो हमको इसको सेकंड मीटर पर सेकंड में कर लेंगे। 90 में साधारण सा पाँच बटे अठारह का गुणा कर देंगे, ये चाल आ जाएगी अपनी 25 मीटर पर सेकंड। बहुत आसान आसानी से समझ गए। अब खंबे को पार करने में लगी दूरी, खंबे को पार करने में लगा समय 75 मीटर दूरी को तय करने में लगे समय के बराबर होगा। तो दोस्तों ये अपनी ट्रेन है, ये एक खंबे को पार कर रही है, तो इसकी 75 मीटर लंबी रेलगाड़ी है, तो 75 मीटर जाने में कितना समय लगेगा? तो सीधा सीधी सी बात है, चाल बराबर दूरी बटे समय का सूत्र लगाएंगे। यहाँ पर हमको समय ज्ञात करना है, चाल नीचे चली जाएगी, समय बराबर हो जाएगा दूरी दूरी बटे चाल।
फॉर्म सीधा मान रख देंगे। दूरी कितनी है हमारी? पचहत्तर मीटर, क्योंकि एक खंभे को पार कर रही ये रेलगाड़ी की लंबाई है, तो ये पचहत्तर और चाल कितनी है उसकी? 25 मीटर पर सेकंड। यहाँ पर दोस्तों ये मीटर में दिया था, इसलिए हमने अपनी चाल को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट किया है। ये 25 तीन बार कट जाएगा, तीन सेकंड, ये इसका आंसर होगा। अब दोस्तों इसी प्रकार एक और प्रश्न को देखते हैं। 450 मीटर लंबी रेलगाड़ी तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से 250 मीटर लंबी गुफा को कितनी देर में पार कर लेगी? अब दोस्तों यहाँ पर रेलगाड़ी की लंबाई की कितनी दी है? 450 मीटर और लंबी गुफा। यहाँ पर दोस्तों पहले वाले प्रश्न में एक खंबा था, अब यहाँ पर एक लंबी गुफा है, तो इन दोनों की कुल दूरी कितनी हो जाएगी? 450 प्लस 250। दोस्तों खम्बे में केवल रेलगाड़ी की लंबाई ज्ञात, रेलगाड़ी की लंबाई को दूरी माना था, परंतु यहाँ पर एक 250 मीटर लंबी गुफा है, इसलिए कुल दूरी हो जाएगी अपनी 700 मीटर। अब दोस्तों 700 मीटर और चाल अपनी कितनी है? तिरसठ किलोमीटर प्रति आवर्स। अब तो इसको दोस्तों फिर से हम मीटर पर सेकंड में कर लेंगे, तिरसठ को पाँच बटे अठारह में गुणा कर देंगे तो इसकी चाल आ जाएगी पैंतीस बटे दो मीटर पर सेकंड। अब दोस्तों यहाँ पर अपने को क्या ज्ञात करना है, फिर से समय ज्ञात करना है, तो समय बराबर क्या हो जाएगा? दूरी बटे चाल। दूरी अपनी कितनी है? 700 है, चाल कितनी है? पैंतीस बटे दो। इसको पलट देंगे तो 700 गुणित दो बटे पैंतीस, यह जाएगा चालीस को काट देंगे, पैंतीस दूनी सत्तर, यह जाएगा चालीस सेकेंड इसका आंसर। तो दोस्तों I hope आपको समझ में आया होगा। इसी प्रकार से ये दो फॉर्मूले की मदद से, एक तो ये किलोमीटर प्रति किलोमीटर प्रति घंटे को मीटर मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए पाँच बटे आठ और मीटर पर सेकंड से किलोमीटर प्रति घंटे में कन्वर्ट करने के लिए अठारह बटे पाँच। ये आपको, ये वाली ट्रिक आपको सारे प्रश्नों को हल करने में बहुत सहायता करेगी। यही ट्रिक से आप रेल से संबंधित सारे प्रश्नों को हल कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।